हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. तो केंद्र सरकार के द्वारा यहाँ पे देश के बुजुर्गों के लिए एक अभियान को लॉन्च किया जा रहा है, Poshan Abhiyan, जिसके तहत देश के जो elderly population है उनमें malnutrition की समस्या को टैकल किया जाएगा, यानी कि कुपोषण की समस्या को खत्म करने के लिए इस पूरे अभियान को लाया जा रहा है। Poshan Abhiyan आपने पहली बार नहीं सुना होगा, इससे पहले भी देश में चल रहा है, लेकिन ये ऐसा पहली बार है जब बुजुर्गों के लिए इस अभियान को लाया जाएगा। Minister of State for Social Justice and Empowerment Rattan Lal Kataria के द्वारा Lok Sabha में इस स्कीम के बारे में कहा गया कि इस स्कीम के तहत locally healthy food material available कराया जाएगा बुजुर्गों को मिड डे मील सर्विस के थ्रू। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Poshan Abhiyan for elderly population, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर ये Poshan Abhiyan है क्या जो इतने सालों से देश में चला आ रहा है। तो Poshan Abhiyan को नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के नाम से भी जाना जाता है, एन एन एम। ये एक मल्टी मिनिस्टेरियल इनिशिएटिव है। मल्टी मिनिस्टेरियल यानी कि बहुत सारे मिनिस्ट्री इसमें इन्वॉल्व है। 2018 में इसे लॉन्च किया गया था। मेन ऑब्जेक्टिव था इसका इंडिया में जो malnutrition प्रॉब्लम है, कुपोषण की समस्या है, उनको यहाँ पे ख़त्म करना था। इस स्कीम के तहत मेन ऑब्जेक्टिव था जो चिल्ड्रन है, एडोलेसेंस है, एडोलेसेंस यानी कि जिनकी उम्र 12 से, अ, 19 साल के बीच में होती है, जिसको हम लोग हिंदी में किशोरावस्था कहते हैं, उनको प्रेग्नेंट वुमेन और जो लैक्टेटिंग वुमेन है उनमें न्यूट्रिशनल आउटकम्स को यहाँ पे इम्प्रूव करना। लैक्टेटिंग वुमेन ऐसी वुमेन कहलाती हैं जो जिनका ब्रेस्ट मिल्क बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता है, वो अपने बच्चे को प्रोवाइड नहीं कर पाती है। उसके अलावा यहाँ पे अंडर न्यूट्रिशन को रिड्यूस करना था, जो लेवल ऑफ अंडर न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिशनल स्टेटस जो है चिल्ड्रन का इंडिया के अंतर्गत, उनको यहाँ पे इन्हेंस करना था। 2022 ऑब्जेक्टिव रखा गया था, था कि 2022 तक malnutrition की समस्या को इंडिया से ख़त्म करना है। उसके अलावा इस पूरे जो अभियान है उसका मेन ऑब्जेक्टिव था जो स्टंटिंग रेट है, स्टंटिंग रेट यानी कि वैसे बच्चे जो कि उम्र के हिसाब से जिनकी हाइट कम है, अंडर न्यूट्रिशन बच्चे, कुपोषण के शिकार बच्चे, अनीमिया के शिकार जो हैं जिनमें खून की कमी है, और लो बर्थ वेट जो है, जन्म के समय में जो बच्चों का, अ, कम वेट होता है, इन सब चीज़ों को इम्प्रूव करना Poshan Abhiyan का मेन ऑब्जेक्टिव था। अभी जो ये Poshan Abhiyan for elderly population के लिए लॉन्च किया गया है वो Ministry of Social Justice and Empowerment के द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव होगा nutrition support करना अब बुजुर्ग लोगों को इंडिया के अंतर्गत, और इसमें जो एक्सट्रीमली पुअर एल्डर्स हैं, जो बहुत ज़्यादा गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं और जो सरकार के द्वारा जो वृद्धा आश्रम प्रोवाइड कराया जाता है old age homes, उसमें वो नहीं रह रहे हैं और malnutrition का शिकार हैं, तो उन सभी को यहाँ पे सपोर्ट किया जाएगा। किस तरीके से? तो यहाँ पे लोकली उन्हें हेल्दी फूड मटेरियल अवेलेबल कराया जाएगा जिनसे उनमें न्यूट्रिशन बढ़े। ये कैसे होगा? तो hot cooked mid day meals provide करके, जैसे कि स्कूल में जो मिड डे मील कार्यक्रम चलता है जिसमें बच्चों को प्रोवाइड किया जाता है दोपहर का खाना, और मेन ऑब्जेक्टिव भी उसका वही है कि जो कुपोषण की समस्या है बच्चों में वो ना हो। तो यहाँ पे सेम बुजुर्गों के लिए भी इसी तरीके से हेल्दी फूड मटेरियल को अवेलेबल कराया जाएगा। ये पूरा प्रोग्राम ग्राम पंचायत लेवल और अर्बन म्यूनिसिपैलिटीज़ के तहत होगा। इसके अलावा इस पूरे प्रोग्राम में जो पैसों को खर्च किया जाएगा वो सीनियर सिटीजन वेलफेयर फंड के अंतर्गत से किया जाएगा। ऐसा पहली बार नहीं है जब केंद्र सरकार के द्वारा सीनियर सिटीजन के लिए इस तरीके का कदम उठाया गया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लगातार सेवरल स्कीम्स चलाए जाते हैं सीनियर सिटीजन के वेलफेयर के लिए, और वो सभी schemes national action plan for senior citizen के अंतर्गत उठाए जाते हैं। ये जो पूरा प्लान है उसका मेन ऑब्जेक्टिव है बुजुर्गों को फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रदान करना, जैसे कि मान लीजिए पेंशन जो उन्हें प्रोवाइड किया जाता है उन्हें, अ, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनाना, शेल्टर एंड वेलफेयर उन्हें प्रोवाइड करना, उन्हें रहने के लिए जो वृद्धाश्रम प्रोवाइड किए जाते हैं सरकार के द्वारा, ये इसके अंतर्गत आ गए। हेल्थ केयर एंड न्यूट्रिशन उन्हें प्रोवाइड करना, अब अभी ही जो ये स्कीम निकाला गया है Poshan Abhiyan, उसके तहत न्यूट्रिशन उन्हें प्रोवाइड किया जाएगा। प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ उन्हें प्रोवाइड करना और उनके प्रॉपर्टी को यहाँ पे प्रोटेक्ट करना, जो भी, अ, जो बुजुर्ग लोग हैं उनकी जो प्रॉपर्टी है, awareness generation and active and productive ageing, तो ये सब कुछ ऐसे, अ, पॉइंट हैं जो इस पूरे प्लान के अंतर्गत सरकार के द्वारा किए जाते हैं। इससे रिलेटेड अलग-अलग स्कीम्स को निकाले जाते हैं और अभी भी जो ये Poshan Abhiyan for elderly population है वो भी इसी के तहत जो है national action plan for senior citizen के तहत निकाला गया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही था। I hope आपको इससे कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी मिल गई होगी। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।